नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti IAS YouTube channel पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बेहद महत्वपूर्ण और चिंताजनक मामले के बारे में। दरअसल news क्या है तो अभी हाल ही में सिरसा हरियाणा में एक यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी की 500 छात्राओं, लगभग 500 छात्राओं का आंकड़ा आ रहा है कि उन्होंने राज्य के मुख्यमंत्री और देश के प्रधानमंत्री दोनों को एक पत्र लिखा है और पत्र लिखते हुए यह बताया है कि उन 500 छात्राओं के साथ में विश्वविद्यालय के अंदर यौन उत्पीड़न हुआ है। यह एक बड़े स्तर पर हुआ है और यह घटना कई महीनों से चल रही है, जिसके बाद प्रधानमंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री को इस संबंध में सूचित किया गया है। वैसे यह पत्र लिख कर के यौन उत्पीड़न की बात बताना हमारे देश में कोई नया नहीं है। बीते दिनों हम लोगों ने एक खास बात यह भी देखी थी कि एक हाई कोर्ट की न्यायाधीश ने भारत के मुख्य न्यायाधीश को एक पत्र लिखकर इसी प्रकार की एक सूचना दी थी और उसी प्रकार का यह मामला है जब इतनी बड़ी संख्या में छात्राओं के साथ यह हम इतनी चिंताजनक घटना महसूस कर रहे हैं। तो पूरा मामला समझेंगे, क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, क्या-क्या बातें प्रस्तुत की गई हैं, किस प्रकार से पत्र आए हैं और बाकी जो भी इससे जुड़ा हुआ मामला हर एक चीज़ देखेंगे, हमारा कानून क्या कहता है उसको भी समझेंगे। लेकिन हर एक बात को समझने जानने से पहले ज़रूरी है कि आप लोग एक प्रश्न देख लीजिए। कुछ इस प्रकार का प्रश्न आ सकता है आप लोग के सामने, तो यदि आंसर पता है तो कमेंट कर दीजिए, वरना अंततः आप लोग पूरा साथ तक बने रहें हम लोग के, आपको हर एक बात बताई जाएगी। एक खास बात मैं आपको यहीं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि महिलाओं संबंधित मामले मेंस एग्जामिनेशन में खासतौर पर पूछे जाते हैं, तो ज़रूरी है कि आपके पास में इस प्रकार की घटनाओं के प्रॉपर नोट्स हों, ताकि कहीं भी जब चीज़ें आएँ तो आप लोग वहाँ पे हर एक चीज़ को मेंशन कर दें। लेकिन कभी भी ये बात भी ध्यान रखनी है आंसर लिखते समय कि ऐसी घटनाओं को एक तरफा मेंशन नहीं करना है। सरकार की क्या कार्रवाई हुई, न्याय किस प्रकार मिल रहा है, क्या क्या कानून है, क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं सरकार द्वारा, यह सभी चीज़ें बनानी भी ज़रूरी है। वहीं एक चीज़ इसमें मैंने जब मैं पूरा एक केस स्टडी कर रहा था, पढ़ जान रहा था, तो उस स्थिति में मुझे एक बात यहाँ पर यह भी पता लगी है कि यह पूरा का पूरा केस हमारे केस स्टडी के लिए भी खास है। जी एस फोर तो केस स्टडी एक इस रूप में आती है, हम लोगों ने बहुत बार देखा है कि केस स्टडी के रूप में पूछा जाता है कि कार्यस्थल पर कोई घटना हुई है, किसी स्कूल में घटना हुई है, किसी कॉलेज में घटना हुई है, यूनिवर्सिटी में घटना हुई है, या फिर किसी और जगह पे सरकारी क्षेत्र के अंदर ऐसी घटना हुई है। तो उस प्रकार एक पूरे के पूरे केस स्टडी को डिजाइन किया जाता है। फिर अलग-अलग बातें पूछी जाती हैं कि कौन-कौन से नैतिक मुद्दे आ रहे हैं, अलग-अलग स्थितियां दिखाई जाती हैं, जो जांच अधिकारी होता है उसके सामने क्या-क्या आ रहा है, बताया जाता है कि व्यक्ति जो है वह एक प्रभुत्व वाला व्यक्ति है, उसका क्षेत्र में दबदबा है, और पारिवारिक स्थिति, अलग-अलग चीज़ों को मेंशन कर दिया जाता है, अलग-अलग डिलेमाज आते हैं उस दौरान, और विकल्प वगैरह आप लोगों से पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार की एक पूरा केस आप लोग सुनेंगे जानेंगे तो केस स्टडी के लिए भी आप लोग तैयार हो सकते हैं चीज़ों को, अगर आप अच्छे समझते हैं और अच्छा आंसर फिर लिख भी पाएंगे। ठीक है, मामला समझते हैं अभी क्या क्या हुआ है। तो देखिए, जो यह पत्र लिखा गया है, यह पत्र लिखा है चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय की लगभग 500 छात्राओं ने।
और यहाँ पर आरोप लगाया है एक प्रोफेसर के ऊपर कि यह जो प्रोफेसर है इसने हमारे साथ लगातार यौन उत्पीड़न किया है, महीनों से किया है। यह हमें अपने पर्सनल चेम्बर में, अपने रूम में बुलाया करता था और अलग-अलग प्रकार के झांसे दिया करता था, धमकी दिया करता था, जिस वजह से हम लोग इन सभी चीज़ों को सह रहे थे। वहीं ये बात भी देखने वाली है कि पहली बार ऐसा नहीं हुआ है कि इन्होंने पत्र लिख करके या अपनी बात किसी रूप में प्रस्तुत की हो। एक स्थिति यहाँ पर यह है कि एक वर्ष के अंदर चौथा पत्र है यह जो अब लिखा गया है और चौथे पत्र जो है उसको भेजा गया है प्रधानमंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री के पास में। इससे पहले दो पत्र राज्यपाल को भेजे गए थे और उससे पहले एक पत्र अपने विश्वविद्यालय के अंदर ही इन्होंने भेजा था प्रशासन को, पर अभी तक इन्हें कुछ खास कार्रवाई नहीं दिखी, तब जाकर के यह ना चौथा पत्र इतने बड़े स्तर पर भेजा है और मामला इतना ज़्यादा अब सार्वजनिक हो गया है। यहाँ पर आरोप लगाया गया है कि कई महीनों से यौन उत्पीड़न की स्थिति चल रही है और चेंबर में बुला करके, अपने रूम में बुलाकर सब काम हो रहे हैं। इस दौरान जो घटनाएं होती थी उन्होंने उसका भी मेंशन किया है कि छात्राओं के साथ में गंदी हरकतें की जाती थी, अश्लील हरकतें की जाती थी, उन्हें गलत तरह से छुआ जाता था और अगर वह चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करती थी या विरोध करने का प्रयास करती थी तो उनके लिए निष्कासन की धमकी दे दी जाती थी। इन महिलाओं ने विश्वविद्यालय के कुलपति से भी बातचीत की थी और कुलपति से बातचीत करते हुए उन्होंने अपना मुद्दा प्रस्तुत किया, अपने विचार दिए। तो उस दौरान यह चीज़ हम लोग के सामने आती है कि इनको निष्कासित करने की धमकी दे दी गई और कहा कि तुम लोग विश्वविद्यालय की छवि को खराब करने का प्रयास कर रही हो, यह बिल्कुल भी बर्दाश्त विश्वविद्यालय के अंदर नहीं किया जाएगा। एक स्थिति यह भी है कि जो व्यक्ति है, जो प्रोफेसर है, वह राजनीतिक प्रभाव वाला व्यक्ति है, उसका सब जगह दबदबा है, उसकी विश्वविद्यालय में भी अच्छी पैठ है, अच्छी बातचीत है, जिस वजह से पिछले पत्र लिखे जाने के बावजूद भी उसके विरुद्ध कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है अब तक। तो लिखित और व्यवहारिक परीक्षाओं में उनको अच्छे अंक देने का भी एक झांसा दिया गया था, यानी कि जिस समय छात्राओं को बुलाया जाता था तो उनसे बातचीत की जाती थी, वह विरोध करती थी या वह बताती थी कि मामले को वह सार्वजनिक करेंगी, कंप्लेंट करेंगी, इसको बताएंगी, तो उनसे कहा जाता था कि किसी को बताए कोई फ़ायदा नहीं है, होगा कुछ नहीं, हाँ लेकिन प्रोफेसर की अगर तुम बात रेगुलरली मानते हो तो आपको अपने इंटरनल एग्जामिनेशंस में बाकी सभी जगह पर अच्छे अंक मिलेंगे, जिससे कि ग्रेड कार्ड तो अच्छा हो जाएगा, इसके लिए आप आश्वस्त रह सकते हैं। एक प्रकार का प्रलोभन झांसा यहाँ पर दिया जा रहा था। तो यह हर एक बात इन्होंने अपने पत्र में क्लियर की है जो अब हम सभी के सामने आई है। अब देखते हैं आगे आने वाले समय में क्या होगा, क्योंकि एक एसआईटी जो है वह इसके लिए गठित कर दी गई है, जिसने अपनी जांच शुरू कर दी गई है। जैसे कि आप लोग को मैं बता चुका हूं कि चौथा पत्र है यह है, तो जो पहला पत्र था वह इन छात्राओं ने जून 2023 में विश्वविद्यालय के प्रशासन को ही भेजा था। इस दौरान विश्वविद्यालय के द्वारा आंतरिक जांच की गई और आंतरिक जांच में यह पाया गया कि जो प्रोफेसर है उसके विरुद्ध कोई भी सबूत नहीं है। ऐसा नहीं है कि किसी बात को पुख्ता आधार मान करके उसके विरुद्ध कोई कार्रवाई कर दी जाए, लेकिन अगर उसके विरुद्ध कोई साथ बातचीत सामने आ रही थी तो वह थी लगभग 500 छात्राओं की द्वारा दिए जाने वाला बयान।
यही चीज़ थोड़ा सा चिंता वाली है कि दो होता मामला, चार होता, छः होता, दस भी हो सकता था, 500 छात्राएं एक साथ इस प्रकार का क्लेम कर रही हैं, जो एक बड़ी स्थिति को दर्शा यहाँ पर रहा ही है। तो विश्वविद्यालय के अंदर आंतरिक जांच हुई, कोई सबूत नहीं मिला तो क्लीन चिट दे दी गई, प्रोफेसर साहब फिर फ्री हो गए, दोबारा से ऐसी घटनाएं चलने लगी। फिर दोबारा एक्शन लिया गया, नवंबर 2023 में दूसरा पत्र भेजा गया, वहीं दिसंबर 2023 में तीसरा पत्र भेजा गया। यह जो दो पत्र थे, ये दोनों ही पत्र भेजे गए थे राज्य के राज्यपाल को, जिसके बाद कोई भी एक्शन नहीं लिया गया था। तो उसके बाद अब यह चौथा पत्र जो है अब भेजा गया है प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को। ठीक है, तो यह पूरा का पूरा घटनाक्रम हो गया। अब छात्राओं की जो मांग है वह यह है कि उच्च न्यायालय के एक सेवानिवृत्त न्यायाधीश के नेतृत्व में एक दल गठन गठित किया जाए, एक समिति गठित की जाए, उसके बाद उस समिति को पूरी जांच के लिए निर्देश दिए जाएं, वह निष्पक्ष रूप से जांच करे और सभी मामले को सबके सामने रखे और साथ-साथ सभी छात्राओं को न्याय मिले, यह उनकी अब मांग है। अब आने वाले समय में देखेंगे मामला क्या होगा, क्योंकि एसआईटी तो गठित कर दी गई है, सारी कार्रवाई शुरू हो गई है, लेकिन मामला जो है वह अभी भी सब कुछ पीछे ही है और एक अच्छा खासा समय लगता है हमारे देश में जांच में। यह बातें हम सभी लोग जानते भी हैं, इसमें कोई दो राय है नहीं। तो यह पूरी की पूरी स्थिति थी, यह हमारी थी न्यूज़ जिस प्रकार की यह घटना हुई है। अब जितना चीज़ मैंने आप लोग को अब से लेकर यहाँ तक बताई है ना, तो उस दौरान हम यहाँ पर एक खास चीज़ देख पा रहे हैं कि बहुत सारी स्थितियाँ सामने आ जा रही हैं। बुलाना छात्राओं को, आप पढ़ने गए हैं वहाँ पर, फिर विश्वविद्यालय का माहौल देखना, प्रोफेसर को बुलाना और यह सभी बातें बताना, मतलब छात्राओं को धमकी दे देना, एक जो प्रोफेसर है उसका राजनीतिक प्रभुत्व वाला व्यक्ति होना, यह हर एक स्थिति जो है या उनके मार्क्स देने वाली जो स्थिति है, यह सब दिखाती है कि यहाँ पर एक अच्छी खासी केस स्टडी छुपी हुई है। बहुत सारी बातें आप लोग को एक केस स्टडी के रूप में यहाँ से मिल सकती हैं। तो इसी प्रकार की केस स्टडी आती है, ज़रूरी है कि तैयार रहिए, इसलिए मैंने पहले ही सब बात आपको क्लियर भी कर दी थी। हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि हमारे देश के कानून इस मामले में क्या-क्या बातें कहते हैं। सबसे पहली बात कि यौन उत्पीड़न के अंदर शामिल क्या है। तो देखिए, यौन उत्पीड़न में शामिल होता है किसी महिला को शारीरिक, मौखिक या गैर मौखिक आचरण प्रस्तुत करना जो स्वीकृत नहीं है या फिर यौन संकेत देता है, यानी कि सेक्सुअल किसी न किसी एक्टिविटी को वह दर्शाता है। अगर आप ऐसा कोई भी काम शारीरिक रूप से करते हैं, मौखिक रूप से करते हैं या गैर मौखिक रूप से, गैर मौखिक इन द सेंस कि आपने लिख दिया, आप कोई वीडियो दिखा दे रहे हैं, आप कोई फोटो दिखा दे रहे हैं, तो हर एक चीज़ शामिल है, यौन उत्पीड़न का केस लगेगा, उसके बाद आप सलाखों के पीछे चले जाएंगे। अवांछित कृत्य अगर आप करते हैं शारीरिक रूप से, कई बार ऐसा होता है कि आप शारीरिक रूप से कोई काम कर रहे हैं, महिला को नहीं पसंद, महिला मना कर रही है, लेकिन फिर भी आप लोग किए जा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में भी यौन उत्पीड़न का मामला लगेगा। आप महिला से यौन संबंधों की मांग कर रहे हैं या अनुरोध कर रहे हैं, यहाँ पर दो स्थितियां होती हैं। पहली स्थिति होती है रिक्वेस्ट करना, कि आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं महिला उस महिला से यौन संबंध के लिए कि बना लीजिए। दूसरी स्थिति होती है धमकी दे रहे हैं, उसको लालच दे रहे हैं या किसी और तरह से उसको फंसाने का काम कर रहे हैं, तो अगर ऐसा भी कोई काम करेंगे तो भी यौन उत्पीड़न का मामला आएगा।
यौन टिप्पणियां कर रहे हैं, मतलब ऐसी बातें कर रहे हैं उसके साथ में जो कि ठीक नहीं है, महिला सहज नहीं है, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ को दर्शाते हैं या किसी और स्थिति को संकेत देते हैं सेक्सुअली, तो उस दौरान अगर आप ऐसी कोई भी कमेंट कर रहे हैं, कैसी कोई भी बात कर रहे हैं, डबल मीनिंग बात जिसको हम लोग जनरली कह देते हैं कि डबल मीनिंग बात मत करो, अगर ऐसा भी कोई काम हो रहा है तो यह भी गलत है और उसके तहत ही शामिल होगा। अश्लील साहित्य आदि दिखाना, जैसे कि आपको बताया कि फोटो दिखा रहे हैं, वीडियो दिखा रहे हैं, ऑडियो सुना रहे हैं वगैरह वगैरह, तो उस दौरान भी यह काम जो है यह यौन उत्पीड़न के तहत ही शामिल किया जाएगा। इंपॉर्टेंट है, सबको पता होना चाहिए ताकि कोई भी ऐसा काम करने से बचे, क्योंकि कभी भी ऐसे मामले में फंसोगे तो ज़िंदगी खराब है, उसका कुछ का कुछ नहीं हो सकता। फिर हमारे यहाँ कानून क्या क्या बने हुए हैं, देखिए आईपीसी सेक्शन 292 में बताया गया है कि क्या होगा जुर्म एज अ Sexual Harassment. अश्लील पैम्पलेट दिखा रहे हैं, अश्लील दस्तावेज दिखा रहे हैं, अश्लील लेख लिख रहे हैं या लेख लिखे हुए हैं वह दिखा रहे हैं, अश्लील रेखा चित्र दिखाना या बनाना, अश्लील तस्वीर दिखाना, अश्लील प्रतिरूप दिखाना, अश्लील आकृति दिखाना, इसके साथ साथ किसी अश्लील सामग्री को बेचना, किराए पर देना या वितरित करना, यह सभी शामिल है सेक्शन 292 के तहत। अगर कोई भी ऐसा काम करता है तो आईपीसी सेक्शन 292 के तहत केस दर्ज होगा और उसके बाद मामला फिर चलेगा। अभी हम लोग चीज़ें आईपीसी के तहत ही पढ़ रहे हैं, बाकी सभी को याद पता है कि भारतीय न्याय संहिता आ गई है, पूरी तरह से व्यवस्था में लागू नहीं है, अभी ट्रेनिंग दी जाएगी प्रोफेशनल्स को, उसके बाद हर एक चीज़ होगी। तो अभी तक स्थिति इसी के अनुरूप है, जब देश में पूरी तरह से बीएनएस लागू हो जाएगा तो हम लोग जो भी प्रावधान पढ़ेंगे फिर बीएनएस के अनुरूप ही पढ़ेंगे। लेकिन आप लोग को यह सभी बातें इसलिए भी याद रखनी है कि अगर एग्जामिनेशन आप कुछ तरह से लिख रहे हैं, किसी बात को आप प्रस्तुत कर रहे हैं, तो उस दौरान आप लोग चीज़ों को मैंशन कर सकते हैं कि जब आईपीसी था तो इस रूप में चीज़ें थी हमारे सामने और इस प्रकार से हम लोग देखा करते थे या कार्रवाई हुआ करती थी। सेक्शन 294 में भी ऐसा बताया कि किसी सार्वजनिक स्थल पर या उसके निकट कोई व्यक्ति कोई अश्लील काम करता है तो वह जुर्म है। अगर आप सार्वजनिक रूप से कभी भी कोई अश्लील गीत गाते हैं, कविता गाते हैं या अश्लील शब्दों को मुंह से निकालते हैं, अश्लील शब्द मुंह से निकालने में गालियां भी शामिल है, ठीक है, तो थोड़ा सा परहेज कीजिएगा। तो अगर आप ऐसा कोई काम करते हैं तो यह जुर्म है सेक्शन 294 के तहत। वहीं सेक्शन 354 में भी काफ़ी सारी बातें की गई हैं, जैसे कि अगर आप कभी किसी महिला की लज्जा भंग करने के उद्देश्य से उसके साथ बल प्रयोग करते हैं, होता है ना, सबको पता है कि ऐसा माना जाता है पुरुष अधिक बलशाली है, महिला कमजोर है, तो स्थितियां गड़बड़ा सकती है, पर आप जबरदस्ती करने वाली स्थिति कोई करते हैं तो वह जबरदस्ती वाली स्थिति सेक्शन 354 के तहत आएगी। अश्लील वीडियो दिखाएंगे वह भी 354 के तहत आएगा। अश्लील वीडियो भेजते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, मेल के माध्यम से, किसी और माध्यम से, तो उस स्थिति में भी सेक्शन 304 एक्टिव है। और साथ साथ किसी महिला को कमज़ोर करने के लिए आप उस पर हमला करते हैं, बहुत बार होती है, अलग अलग प्रयास करते हैं, चीज़ें हो जाती हैं गड़बड़, चोटिल हो जाती है महिला, जिसके बाद आप फिर अपनी मंशाओं को पूरा कर लेते हैं, तो वह भी 354 के तहत है। कोई नातेदार, रिश्तेदार या कोई और व्यक्ति जो महिला की लज्जा भंग करने का प्रयास करेगा वह सब भी इसके तहत फिर दोषी पाया जाएगा, सेक्शन 354। वहीं 354 सी जो है यह इस मामले में खास है कि किसी महिला की निजी गतिविधि पे आप नजर रखते हैं। देखिए, हर एक व्यक्ति की ना अपनी प्राइवेसी होती है और यह बात हमारे संविधान के अनुच्छेद 21 में भी कही गई है।
अब अगर आप कभी भी प्राइवेसी का वायलेशन करते हैं तो मामला बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगा उस दौरान। तो वही मामला कि महिला अपने प्राइवेट स्पेस में है, जैसे कि अगर मान लीजिए कि अपने पर्सनल रूम में है, वह वॉशरूम में है, बाथरूम में है, बट आप उस पर नज़र रखना चाह रहे हैं, वह चेंज करने गई हैं तो आप ताक झाँक कर रहे हैं, चीज़ों को देख रहे हैं, तो अगर ऐसा कोई भी काम आप करेंगे, तस्वीरें लेंगे या फिर तस्वीरें लेकर के आपने शेयर कर दी, तो Section 354 सी के तहत पूरा केस दर्ज होगा, जिसमें कम से कम 1 से 3 वर्ष की सज़ा, और अगर आप घटना को दोबारा से करते हैं तो 3 से 7 साल की सज़ा हो सकती है, साथ में जुर्माना भी लगाया जाएगा। इसी प्रकार का एक उल्लेख है Section 354 डी में, इसमें बात की गई है पीछा करना। अगर कोई महिला नहीं चाहती, आप ज़बरदस्ती पीछा कर रहे हैं, उसके घर तक जा रहे हैं, वह स्कूल या कॉलेज जा रही है तो उसके पीछे जा रहे हैं, वह अपने ऑफिस जा रही है तो पीछे पीछे जा रहे हैं, आपने नंबर ले लिया, कहीं से नंबर मिल गया आप लोग को, तो बार बार कॉल कर रहे हैं, आपका नंबर ब्लॉक कर दिया तो फ़ोन बदल बदल के कॉल कर रहे हैं। वहीं इसके साथ साथ ही आप बार बार मैसेज कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे ट्राई कर रहे हैं, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे ट्राई कर रहे हैं, बातचीत करने की मेल कर रहे हैं। यह सभी चीज़ें यहीं पे ही मेंशन है कि अगर आप ऐसा कोई भी काम करेंगे, ज़बरदस्ती आप महिला को फॉलो करेंगे तो आपके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि ज़बरदस्ती इस प्रकार की घटना को अंजाम देना भी हमारे देश में जुर्म है, ये काम आप नहीं कर सकते। एक नियम और है बताता हूँ कि अगर कोई भी पुरुष है वह किसी महिला को 15 सेकंड तक भी नहीं देख सकता। यदि 15 सेकंड तक आप रेगुलर देख रहे हैं तो ये भी भाई जुर्म है, फिर आपसे पूछताछ की जाएगी कि ऐसा काम आप क्यों कर रहे हैं। तो इन सभी चीज़ों से बचना है, जितना बचे रहेंगे उतना ठीक है। और तैयारी करने आए हैं, पढ़ रहे हैं सभी लोग हर जगह पे, तो इसीलिए ज़रूरी है कि चीज़ों को सेफ रखा जाए, सभी के लिए यह होता है, क्योंकि सबको पता है ये बात कि आपदा कभी भी बता के नहीं आती और चीज़ें अचानक से गड़बड़ा जाती हैं। मामला क्लियर है? तो यह इंपॉर्टेंट सेशन था हम लोग का। ज़रूरी है कि एक सामाजिक जागरूकता सभी को हो हमारे कानून के बारे में और महिलाओं की स्थिति के बारे में। ज़रूरी है कि हमारे समाज में महिलाएं भी महफूज माने खुद को और वह उचित समझे कि ये सभी चीज़ें कि हाँ वह अपने देश में है, अपने समाज में है, अपने लोगों के बीच में है और उन्हें कभी भी घर से बाहर निकलने का कोई डर ना रहे। इतने सभी चीज़ों को जानने समझ लेने के बाद एक अच्छी खासी केस स्टडी आप लोग मेंशन कर सकते हैं, अच्छे खासा आंसर आप लिख सकते हैं। वहीं एक क्वेश्चन जो प्री के लिए दिखाया था कुछ इस प्रकार का था, अब आप लोग आंसर भी कमेंट कर सकते हैं और इसके अलावा मेंस के लिए नोट्स ज़रूर बना लीजिएगा। ठीक है, तो वीडियो पसंद आई है, चीज़ें अच्छी लगी हैं, कुछ नया सीखा जाना समझा है तो वीडियो बाकी साथियों तक ज़रूर शेयर कर देना है, वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है। हम लोग अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, लेकिन हाँ आप लोग को आंसर भी चाहिए तो देखिए आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ सही रहा होगा, प्रश्न को ठीक से समझ लिया होगा और यहाँ दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी, इतना आसान सा प्रश्न था ये। तो अगली वीडियो में फिर मुलाकात करेंगे कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.